A particle slide with a velocity 5 metre per second at P. यहाँ बेसिकली हो क्या रहा है कि यहाँ पर हमने एक ओ सेंटर लिया है और यहाँ से एक थ्रेड को बांधा है और यहाँ पर एक छोटी सी बॉल है, ठीक है, ये हमारा पार्टिकल है। और पार्टिकल इस टाइप से एक सर्कुलर आर्क बनाते हुए P पॉइंट से Q पॉइंट तक जाता है। यहाँ पॉइंट है P, यहाँ पर है Q। P पॉइंट पर जब वो होता है तब उसकी वेलोसिटी कितनी दी है, 5 मीटर पर सेकेंड, या स्पीड दी है कितनी, 5 मीटर पर सेकेंड। और जब वो दूसरे पॉइंट पर Q पॉइंट पर पहुँचता है उस टाइम भी 5 मीटर पर सेकेंड ही है। और यहाँ पर जो एंगल बनता है वो कितना है, 660 डिग्री है। तो अब आपको ये बताना है कि कितना चेंज हुआ वेलोसिटी में, मतलब आपको आर निकालना है, आर मतलब V two minus V one. तो बस यहाँ पर आप फॉर्मूला लगा दो, R equal to under root of, R equal to under root of V two square plus V one square, minus है तो माइनस आ जाएगा बीच में, इसके बाद minus of two V, V one V two या वी टू वी वन जो भी लिखना हो, और कॉस थीटा। तो आर इक्वल टू हमारा हो जाएगा कितना, वी टू की वैल्यू फाइव, तो फाइव का स्क्वायर, वी वन भी फाइव है, minus two five into five और कॉस सिक्सटी डिग्री। अब बच्चों को इसमें डाउट आता है कि सर सिक्सटी डिग्री तो ऊपर वाला एंगल है, वी वन और वी टू के बीच में तो नहीं है। तो मैं अभी इसको आपको बताऊंगा कि ये कैसे इक्वल होंगे। अब यहाँ पर हम इसको लिखते हैं तो ये फाइव का स्क्वायर, ये भी फाइव का स्क्वायर है, माइनस टू इंटू फाइव का स्क्वायर और कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाय टू, तो वन बाय टू कैंसिल हो गया, तो आर आ चुका है तुम्हारा कितना, फाइव स्क्वायर, ये भी फाइव स्क्वायर माइनस का फाइव स्क्वायर, एक कैंसिल हो जाएगा, फाइव स्क्वायर का रूट मतलब आर आ चुका है फाइव, तो ऑप्शन ए तुम्हारा सही है। अभी सिक्सटी डिग्री है तो वी, वी वन और वी टू के बीच में सिक्सटी डिग्री वो कैसे होगा ये और हमें देखना है। तो आप क्या करो, इस वी वन को पैरेलली शिफ्ट कर दो यहाँ पर, ऐसा कुछ, ठीक है, आपने इसको पैरेलली शिफ्ट कर दिया और यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओ। तो अगर ये पैरेलली शिफ्ट हुआ है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये दोनों बराबर होंगे। तो अगर ये वाला एंगल सिक्सटी डिग्री अगर प्रूफ हो जाता है तो उसका मतलब यहाँ पर भी थीटा हमारा सिक्सटी डिग्री ही होगा। अब इसको नाम यहाँ पर थीटा दिया है तो इसको भी आप अभी थीटा ही बोल दो। चलो अब ये वाली लाइन तो हमारी नाइन्टी डिग्री की बनेगी, ठीक है, और ये बनेगा थर्टी डिग्री का। रीजन क्या है, इन तीनों का सम होना चाहिए वन एट्टी डिग्री। तो ये सिक्सटी ऑलरेडी है, ये नाइन्टी आपको दिख ही रहा है, तो ये बचा हुआ हो जाएगा थर्टी। अब यहाँ पर ये नाइन्टी उसने ऑलरेडी मेंशन किया है कि नाइन्टी है ये पूरा, और थर्टी इसने ले लिया, तो बाकी बचा हुआ सिक्सटी डिग्री होगा।
और ये सिक्सटी है तो देखो ये वाली लाइन we to के पैरेलल, ये वाली लाइन तो हमने वी वन के पैरेलल शिफ्ट वैसे भी बनाई है, तो ये भी सिक्सटी डिग्री होगा, इसलिए ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों बराबर होंगे। तो option A will be correct.